Hi, welcome to Math Solution Foundation. इस वीडियो में समझ जाएंगे कि वन और टू के बीच में फिफ्टी Irrational Numbers कैसे फाइंड करें, फिफ्टी Irrational Numbers कैसे फाइंड करें। तो ध्यान दीजिएगा, सबसे पहले हमें नंबर लाइन ड्रा करनी पड़ेगी। ये हमने ड्रा कर लिया नंबर लाइन। नंबर लाइन पर वन और टू हम लिख लेंगे ताकि हमें दिखाई दे कि कहाँ पर लाई करेगा। तो यहाँ पर ले लेते हैं वन और यहाँ पर ले लेते हैं टू। तो वन और टू के बीच में ध्यान दीजिएगा कैसे फाइंड करेंगे। सबसे पहले आपको सोचना होगा कि Irrational Numbers दिखते कैसे हैं। तो वन और टू के बीच में Irrational Number फाइंड करेंगे तो आखिर देखना होगा ना कि कैसे दिखेंगे, वो कैसे फाइंड करेंगे। तो हमें वन को और टू को अलग-अलग फॉर्म में लिखना होगा। जैसे कि किस नंबर का स्क्वायर रूट निकालने पर वन होता है, तो हम जानते हैं कि स्क्वायर रूट ऑफ वन ही वन होता है और स्क्वायर रूट ऑफ फोर टू होता है। तो ये बताइए, अंडर रूट वन और अंडर रूट फोर के बीच में जो भी नंबर्स आएंगे वो सारे के सारे इरेशनल होते हैं, तो हम उनको लिख लेते हैं। तो इसके जस्ट बाद नंबर आएगा अंडर रूट टू और अंडर रूट थ्री, तो हमें दो मिल गए, ठीक है। अंडर रूट वन और अंडर रूट फोर, ये देखिए अंडर रूट फोर जो है टू के बराबर है, अंडर रूट वन वन के बराबर है, और इनके बीच में दो हमें Irrational Numbers आसानी से मिल गए, रूट टू और रूट थ्री। अब ठीक ऐसे ही हम क्यूब रूट लेंगे, तो किस नंबर का क्यूब रूट लेने पर वन होता है, तो इसके केस में तो हम वन ही लेंगे तो होगा। तो केवल वन ही वो नंबर है जिसका क्यूब रूट लेने पर वन आता है, लेकिन टू लाने के लिए हमें एक नंबर लेना होगा एट। एट का क्यूब रूट लेंगे तब जा कर के आएगा टू। अब इनके बीच में आसानी से निकाल सकते हैं Irrational Numbers, चलिए उनको लिख लेते हैं। तो इससे जस्ट आगे नंबर है cube root of two, cube root of three, cube root of four, cube root of five, eight. मतलब यहां पर हमने निकाल लिया one two three four five six seven eight, eight हमने निकाल लिया है अब, लेकिन हमें तो और आगे बढ़ना है। तो देखना होगा कि वन का फोर्थ रूट क्या होता है। वन का फोर्थ रूट वन ही होता है, तो यहाँ पर लिख लेंगे कि fourth root of one is one. लेकिन किस नंबर का फोर्थ रूट टू होता है, तो सिक्सटीन का होता है। तो यहाँ पर लिख लेंगे फोर्थ रूट ऑफ सिक्सटीन ठीक है, ये जो नंबर लिख रहा हूँ यहाँ पर, यहाँ पर जो नंबर है और ये जो नंबर है, ये जो नंबर है, ये टू के बराबर है, ये ध्यान दीजिएगा। और यहाँ भी जो नंबर लिख रहा हूँ कि fourth root of one, fourth root, third root, cube root of three one and ये स्क्वायर रूट ऑफ वन, ये सभी के सभी वन के बराबर हैं, तो इनको चेंज नहीं किया जा रहा। अब ये जब बदल जा रहा है, ऐसा यहाँ पर बदल जा रहा है, तो इनके इनके बीच में गैप नज़र आ रहा है, जैसे वन है और सिक्सटीन हो गया, तो इनके बीच में आप नंबर्स फाइंड कर सकते हैं। चलिए अब इसके बीच में देखते हैं, तो यहाँ पर मिल जाएगा फोर्थ रूट ऑफ टू, ठीक है, यहाँ मिल जाएगा फोर्थ रूट ऑफ थ्री। तो हमने twenty two irrational numbers find कर लिए। अभी में हमें और फाइंड करना है, तो हम लेंगे फिफ्थ रूट। देखिए वन का फिफ्थ रूट जो होता है वो वन ही होता है, तो यहाँ पे लिख लेते हैं वन और यहाँ लिख लेते हैं फाइव, ठीक है। और टू किसका फिफ्थ रूट होता है, तो सिक्सटीन का टू से मल्टीप्लाई कर दीजिए, थर्टी टू होगा, तो fifth root of fifth root of thirty two. अब इनके बीच में जो नंबर्स हैं उनको लिख दीजिए, यहाँ पर मिल जाएगा हमें फिफ्थ रूट ऑफ टू। देखिए फिफ्थ रूट ऑफ टू का मतलब हो गया ये बराबर है two to the power one upon five, बस यही लिख रहे हैं हम, ठीक है। तो फिफ्थ रूट ऑफ थ्री, इसी तरह से सारा लिख देंगे। तो ये हमारे हो गए टोटल फिफ्टी Irrational Numbers. तो यहाँ से लेकर के देखिएगा ध्यान से, ये टू और ये सारे मिला करके और ये पूरा कंप्लीट पूरा मिल करके हो गया है आपका फिफ्टी Irrational Numbers. इस तरह से आप बहुत सारे और भी निकाल सकते हैं, आप सिक्स्थ रूट ले सकते हैं दोनों के बीच में, और भी उसमें से निकाल सकते हैं। बस समझ गए आप। Thank you so much for watching, bye.